मुझे प्रातहकार अपना प्रेम दिखा, मैं तुझ पर भरोसा रखता हूँ, मुझे सनमार्ग के शिक्षा दे, क्योंकि मैं अपनी आत्मा को तेरी ओर अभिमुक्ष करता हूँ प्रभू तुझ प्रातहकार मेरी पुकार सुनता है, मैं प्रातह अपना चड़ावा सजाता हूँ, और प्रतीक्षा करता रहता हूँ तेरी शिक्षा मुझे जोती प्रदान करती और मेरा पत आलोकित करती है। आज का पवित्र बचन जीवन वितीत करें और आनन से इश्वर के दिन की प्रतिक्षा करें। उस दिन अकाश जल कर विलीन हो जाएगा और मूल ततव ताप के कारण पिगल जाएंगी। हम उसकी प्रतिग्या के अधार पर एक नए अकाश तथा एक नए प्रत्वी की प्रतिक्षा करते हैं, जहां धार्मिक्ता निवास करें। इसलिए प्यारे भायो इन बातों की प्रतिक्षा करते हुए इस परकार प्रयतन करते रहें कि आप लोग प्रभु की द्रिष्टी में निश्कलंक, निर्दोश तथा उसके अनुकूल हो। यदि प्रभु अपनी सेहनशीलता की कारण देर करते हैं, तो इसे अपनी मुक्ती में सहायक समझें। जैसा की हमारे भाई पॉलस ने अपने को प्रदत प्रग्या के अनुसार आपको लिखा है। प्रियो भाईयो, मैंने आप लोगों को पहले से ही संचेत किया है। आप सावधन रहें। कहीं ऐसा नहों, आप उन दुस्टों के भेकावे में आकर विच्रित हो जाएं। आप लोग हमारे प्रभु और मुक्ती दाता एसा मसी के अनुग्रह और ज्यान में बढ़ते रहें। उन्ही को अभी और अंतकाल तक महिमा प्रभु की वानी इश्वर को धन्यावाद। संद मर्कुस का सुसमाचार अध्याई बारा पस संख्या 13 से 17 तक। उन्होंने इसा के पास कुछ फरिसियों और हरदियों को भेजा जिससे वे उन्हें उनकी अपनी बात के फंदे में फसाएं। वे आकर उनसे बोले गुरुवर हम ये जानते हैं कि आप सत्या बोलते हैं और किसी की परवा नहीं करते। आप मुँ देखी बात नहीं करते बलकि सचाई से इश्वर की मार की शिक्षा देते हैं। केसर को कर देना उचित है या नहीं। हमें दे या नहीं दे उनकी धूर्टता भाब कर इसा ने कहा। मेरी प्रिक्षा क्यों लेते हो एक दिनार लाकर मुझे दिखलाओ। वे एक दिनार लाई और इसा ने उनसे पूछा ये किसका चेरा और किसका लेख है। उन्होंने उत्तर दिया केसर का। इस पर इसा ने उनसे कहा जो केसर का है उसे केसर को दो और जो इश्वर का है उसे इश्वर को। ये सुनकर वे बड़े अचम्बे में पढ़ गे प्रभु का सुसमाचार क्रिस्त की चै